नमस्ते friends, welcome to Jiya kitchen blog. तो आज मैं आपके साथ फिर से हाजिर हूँ न्यू टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कौन सी टिप्स है वो अच्छी लगी। तो चलिए फिर बढ़ते हैं पहली टिप्स की तरफ। पहली टिप्स है हमारी है सेलो टेप को लेकर। सेलो टेप अक्सर हम क्या करते हैं, काम में ले लेते हैं और उसको तुरंत वैसे की वैसे चिपका के छोड़ देते हैं। तो फिर से हमें काम में लेनी होती है तो हमें ढूँढने से भी नहीं मिलती है कि सेलो टेप को हमने लास्ट कहाँ चिपकाया है, इस तरीके से ढूंढते हैं। तो इसके लिए आपके पास कोई भी हल नहीं होता है तो आपको क्या करना होगा, सेलो टेप को लास्ट जहाँ पर चिपकाया इसको अंगूठे से चिपका लेना है और इधर आपको लगाएँगे धागा या आपके पास पिन है, रबड़ है, कोई भी इस तरीके से आप लास्ट में लगा लीजिए। और कभी भी आपको आगे से सेलो टेप की ज़रूरत पड़ेगी तो आपको तो आसानी से मिल जाएगा कि लास्ट बार सेलो टेप वो आपने कहाँ चिपी है। तो ये वाला ट्रिक्स है वो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छा है। अगला टिप्स हमारा है चॉपर को लेकर। चॉपर अक्सर तीन से चार महीने हो जाते हैं तो इनकी जो ब्लेड है ना वो घिस जाती है, तो प्याज टमाटर जो भी हम चॉपर में चॉप करते हैं तो वो अच्छे से नहीं होते हैं। और साथ में क्या करते हैं, इसके जो नट है ना वो इनमें आप देख सकते हो जरसा आ जाता है, काट आ जाता है, तो ये ब्लेड एकदम से टाइट हो जाती है और ये चलती भी नहीं है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, ये सरसों का ऑयल ले लेना है, जो इनके नट है ना इनमें डाल देना है और तीन से चार दिन इसी तरीके से छोड़ देना है, आपको बिल्कुल भी चलाना नहीं है। तो तीन चार दिन बाद आप देखोगे कि आपकी ब्लेड है वो आसानी से चल रही है और प्याज कद्दूकस करने में कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है। तो ये वाला टिप्स है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही यूजफुल है। तो आपको ये चॉपर फेंकने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और चॉपर को तीन से चार दिन के लिए रख दीजिएगा। अगला टिप्स हमारा है पैसों को लेकर। अक्सर महिलाएँ क्या करती है, कई बार गलती से कपड़े धोती है और पैंट की या कोट की जेब में क्या करती है, पैसे है वो धुल देती है, साथ में भले ही पाँच सौ के हो, हज़ार के हो, कितने के भी हो, गलती से धुल देते हैं। फिर ध्यान में आता है कि पैसे तो इसके साथ गलती से धुल गए, अब क्या करें। तो इसके लिए आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। प्रेस को हल्का गर्म कर लेना है और जो पैसे आपके गिले हैं उसको कॉटन के कपड़े पर रख लेना है और 15 से 20 सेकंड तक इस तरीके से हल्के हाथों से इसके ऊपर प्रेस कर लेनी है। तो 15-20 सेकंड बाद आप देखोगे कि पैसे आपके वैसे के वैसे सही हो गए, एकदम से सूखे। तो आप देख सकते हो ये मेरा बीस का नोट है वो एकदम से गीला था, मैंने इसको मशीन में डाल दिया, कपड़ों के साथ में जेब में था ये। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये बीस का नोट है वो एकदम से वैसा का वैसा हो गया, बिल्कुल भी लग नहीं रहा है कि ये इसको मैंने धुल दिया था। तो अगर आपके पैसे हैं वो गलती से कभी भी धुल जाए, मशीन में, कपड़ों जेब में रह जाए, तो ये वाला टिप्स आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल भी घबराने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगला टिप्स हमारा है धनिए की पत्ती को लेकर। तो धनिए की पत्ती कई बार हम क्या करते हैं, ज़्यादा काटनी है या कम काटनी है तो हम चक्कू की सहायता से काटते हैं, जिससे इसके डंठल वगैरह आ जाते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, ये जार तो सबके पास अक्सर घर में होती है। तो धनिए की पत्ती को इस तरीके से जो डंठल है ना, इसमें डाल देना है और आप देखोगे कि धनिए की पत्ती पत्ती है वो सारी इस जार के ऊपर रह जाएगी और डंठल है वो नीचे रह जाएगा। तो आपको मैं दिखा देती हूँ कि किस तरीके से आपको करना है। धनिए की पत्ती इस तरीके से लेनी है और धीरे धीरे इस हाथों से नीचे वाले हाथ से इस तरीके से करनी है। तो आप देखोगे कि धनिए की जो पत्ती है ना, वो सारी की सारी जर के अंदर रह जाएगी। तो आप ये वाला टिप्स है वो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही कारगर और यूजफुल है। तो आप देख सकते हो धनिए की पत्ती है वो एक एक करके अलग हो गई है। तो आई होप आपको सारे वीडियो अच्छे लगे होंगे, अच्छे लगे होंगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब।